अगर आप लोग भी चाहते हो कि Xiaomi के hyperos का ऑफिशियल अपडेट आपको अर्ली स्टेज में देखने को मिले, जैसे बाकी यूजर्स को देखने को मिलता है Poco F5 के लिए, Redmi Note 12 के लिए, उसी तरह आपका डेज में जब आपके फोन के लिए अपडेट आएगा hyperos का, वो भी ऑफिशियल स्टेबल वाला, तो सबसे पहले आपके फोन के लिए आना चाहिए। तो उसके लिए आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, आप लोगों को फिल करना पड़ेगा पायलट फॉर्म जो कि आया था, और मुझे पता है कि अभी भी काफी सारे यूजर्स ने फिल नहीं किया है, जो कि आप लोगों की एक बहुत बड़ी गलती होने वाली है, जिसको आप लोग इजीली फिक्स कर सकते हो। क्योंकि यहाँ पे गाइस आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग कैसे फिल कर सकते हो और कौन कौन से Xiaomi Redmi Poco devices के लिए ये जो फॉर्म था वो आया था, वो भी आप लोग चेकआउट कर सकते हो। बट मैं क्लियर कर दूं गाइस, इसमें अगर आप लोग फॉर्म में अप्लाई करते हो उसके बाद Xiaomi कुछ डिवाइस को ही सिलेक्ट करेगा, बट उसमें आपका डिवाइस सिलेक्ट होने के जो चांसेस हैं, आप लोगों को अपडेट मिलने के चांसेस है, वो काफी हद तक बढ़ जाएंगे। जिन लोगों ने फॉर्म नहीं फिल किया है उनसे पहले आप लोगों को अपडेट देखने को मिलेगा। और जनरली आप लोगों ने नोटिस भी किया होगा कि अभी तक जो अपडेट्स आ रहे हैं उनमें बग्स भी काफी कम देखने को मिल रहे हैं, जो कि काफी पॉजिटिव चीज है। तो इसीलिए गाइस यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ काफी इजी वे, बट उससे पहले अगर आप लोग चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो यार, फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि फ्यूचर में भी आपको ऐसी कमाल की इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती रहे। तो यहाँ पे गाइस आप लोग चेकआउट कर सकते हो, आप लोगों को देखने को मिल जाता है M I tester requirement for Indian stable ROM. वैसे ग्लोबल के लिए भी आया था, जो कि आप लोगों को हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, बट इसमें हम लोग स्पेसिफिक इंडियन स्टेबल अपडेट्स के बारे में भी बात करेंगे। तो यहाँ पे आप लोगों ने क्या करना है, स्टार्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग स्टार्ट पे क्लिक करोगे आपसे परमिशन मांगेगा एग्री करने की, उसके बाद आपसे ये पूछेगा कि आप लोग इंटरेस्टेड हो या नहीं हो। उसके बाद जो इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर की जा रही है वो आप प्राइवेसी पॉलिसी के अंडर आप लोग सब चीज़ों को एग्री कर रहे हो कि नहीं, तो उसके लिए आप लोगों ने सिंपली येस पे क्लिक करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग नेक्स्ट पे क्लिक करोगे उसके बाद इन्होंने बोला है कि आप लोगों से कोई भी क्वेश्चनिंग की जा सकती है अपडेट के रिगार्डिंग, क्योंकि आप एक वॉलंटियर बन जाते हो hyperos को टेस्ट करने के लिए। तो आप लोगों ने सिंपली येस पे क्लिक करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद इन्होंने बोला है कि information collected in this question series will only use to analyse product, मतलब hyperos को एनालाइज करने के लिए ही हम लोग यूज करने वाले हैं। तो क्या आप उस चीज़ के लिए एग्री हो? और इसमें हो सकता है कि आपके फ़ोन का सारा डाटा इरेज हो सकता है, आपको दिक्कतें हो सकती हैं, तो थोड़ी बहुत टर्म और कंडीशन इन्होंने अप्लाई कर दी। आप लोगों ने सिंपली येस पे क्लिक करना है, नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपकी एज पूछी जाएगी, तो जो भी एज है यार एटी अबव कर देना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके बाद ये आपकी एम आई अकाउंट की आईडी लेगी, सिर्फ एम आई अकाउंट की आईडी और कोई आईडी इसमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो यस पे क्लिक कर देना, नेक्स्ट पे। उसके बाद आप लोगों से पूछा जाएगा कि यहाँ पे जो miui के स्टेबल रोम है उसके रिक्वायरमेंट के लिए जो क्वेश्चनरी है आप लोगों ने पढ़ ली है, उसके बाद आप लोग इसके लिए अप्लाई करने वाले हो और आप लोगों को ओटीए अपडेट्स मिलेंगे अर्ली स्टेज में, इस चीज़ का आप लोगों ने ध्यान रखना है। तो यहाँ यस पे क्लिक करना है, नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद इन्होंने बोला कि जब भी अपडेट आएगा आप लोगों ने अपने फ़ोन को एक बार बैकअप कर लेना है ताकि कोई भी दिक्कत ना हो फ्यूचर में, अगर क्रैश कर जाती है रोम तो आप लोग अपने डाटा को रिकवर कर पाओ। तो इसके लिए आपने पहले बैकअप क्रिएट कर लेना है, तो आपने सिंपली येस पे क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पे।
तो जैसे आप लोग नेक्स्ट पे क्लिक करोगे उसके बाद tester should have tolerance of issue of bugs, willing to feedback and cooperate MIUI team. तो इस चीज़ का आप लोगों ने सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है कि अगर आप लोग चाहते हो कि आप लोगों को बीटा टेस्टर की कैटेगरी में रखा जाए ग्लोबल में, इंडिया में, तो आप लोगों को ये चीज़ ध्यान रखनी है कि आपको बग्स आ सकते हैं। तो उस टाइम पे आप लोग शिकायत नहीं कर सकते, बट आप लोग फीडबैक करोगे। अगर आपके फ़ोन से फीडबैक जाएगा तो उसका रिस्पॉन्स यहाँ पे Xiaomi वाले काफ़ी सीरियस होकर लेंगे। उस पर आपने येस पे क्लिक कर देना है, नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको मिलता है एम आई टेस्टर रिक्वायरमेंट। उसके बाद इस कुछ इन्फॉर्मेशन है तो आप लोगों ने सिंपली येस पे क्लिक कर देना है, नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको जो फोन्स है वो देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहले एम आई का, तो एम आई में Xiaomi 13 Pro मिल चुका है, Xiaomi 12 Pro, Xiaomi Pad 6 5 इनको भी मिल चुका है, M I eleven I, M I eleven I hyper charge, Xiaomi 11T Pro, Xiaomi 11 Lite NE, Mi 11X, Mi 11X Pro, Mi 11 Lite, Mi 11 Ultra, Mi 10, Mi 10i, Mi 10T और 10T Pro। और मैं क्लियर कर दूं कि ये सारे इंडियन डिवाइसेस है, तो कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। उसके बाद Redmi 13C जिसको मिल भी चुका है, Redmi 12 इसको भी मिलने वाला है, Redmi 12 5G इसको भी मिलेगा, Redmi Note 12 इसके लिए रोल आउट हो चुका है, Redmi 12C इसके लिए भी आ चुका है अपडेट ग्लोबल में, बट इंडिया में नहीं अभी। उसके बाद आपको देखने को मिलता है Redmi Note 12 Pro 5G, Redmi Note 12 Pro Plus 5G, Redmi Pad, Redmi 11 Prime, Redmi K50i, Redmi Note 11 Pro, Redmi Note 11 Pro Plus 5G, Redmi Note 11, Redmi Note 11S, Redmi Note 11T 5G, उसके बाद Redmi Note 10 Pro, Redmi Note 10 Pro Max, Redmi 10, Redmi 10 Prime, Redmi Note 10, Redmi Note 10S। आप लोग देख सकते हो कि Redmi Note 10 सीरीज का नाम यहाँ पे है। काफ़ी सारे लोग बोल रहे थे कि Redmi Note 10 सीरीज को नहीं मिलेगा, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि आपको मिलेगा। इसमें Redmi K20 का नाम भी है, Redmi K20 Pro, Redmi 9A, Redmi 9, Redmi Note 9 Pro, Redmi 9, Redmi 9 Prime, Redmi 9 Power, Redmi Note 9 Pro Max का नाम भी इसमें इंक्लूड है। उसके बाद पोको डिवाइसेस की बात करें तो यहाँ पे आपको पोको सी पैंसठ, पोको पचपन, उसके बाद Poco X five Pro, Poco F four, Poco M four, Poco M four five G, Poco X three, Poco F three G T, Poco C three, Poco M three, Poco X three, उसके बाद Poco M three Pro five G, Poco X two, Poco M two और पोको एम टू प्रो। ये डिवाइसेस भी इंक्लूड किए गए हैं। और जो नए डिवाइसेस आए हैं उनके लिए अलग लिस्ट, एक सेपरेट बीटा टेस्टिंग के लिए ऑलरेडी अलॉटमेंट हो चुकी है, जो कि आपको डेज में हम लोग बात करेंगे। तो सिंपली हम लोग सिलेक्ट कर लेते हैं कुछ भी डिवाइस का नाम। आपने अपने डिवाइस का नाम सिलेक्ट करना है, नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अपनी जो एम आई I D है वो फिल करनी है, चाहे आप कैसे भी कर सकते हो, मैं रैंडमली कुछ भी डाल देता हूँ। आपने जो अपनी एम आई अकाउंट की आई डी है वही डालनी है और नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद सिंपली येस पे क्लिक करना है एंड दैट्स इट. आप लोग अप्लाई कर जाओगे hyperos की अर्ली टेस्टिंग के लिए। तो ये काफी सिंपल प्रोसीजर है गाइस, जैसे मैंने आपको स्टेप्स बताए हैं सिंपली आप लोगों ने फॉलो करने हैं। और इसका जो लिंक है वो आपको मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में। और फ्यूचर में और भी अपडेट्स आ रहे हैं, नो डिवाइसेस के रिगार्डिंग कंफर्मेशन मिली है, उसके ऊपर भी वीडियो आपको बहुत जल्द देखने को मिलने वाली है। उसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और वीडियो को लाइक कर सकते हो और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पे कर दो ताकि आपको वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। So guys thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।